और किसी के माई के लाल को यह लगता है कि देश को वो अपनी शर्तों पे चलाएंगे, तो एक बात उनको कहते हैं, जितना जोर लगाना है लगा लो, हम बोलना जरूर बंद किए हैं, तुमसे डरे नहीं हैं। कई बार हमारी संख्या पे हंसते हैं, तो मैं कहता हूं कि संख्या अगर इतना जरूरी होता तो डॉक्टर छत्रपति शिवाजी महाराज अपना युद्ध नहीं जीते होते। कई बार संख्या की जरूरत नहीं होती है, साहस की जरूरत होती है। और इस मैं इस नई टीम को यह साधुवाद देता हूं, शुभेच्छा देता हूं कि आप साहस के साथ अड़ करके सड़कों पर लड़ जाइए, जीत हमारी होगी। हमारे नेता राहुल गांधी बार बार कहते हैं, डरो मत, सच बोलो। मैं यूथ कांग्रेस के भी एक एक कार्यकर्ता को कहना चाहता हूं, सच बोलो। सच तब भी बोलो जब मंच पे खड़ा होकर के भाषण देते हो, सच तब भी बोलो जब यूथ कांग्रेस की मीटिंग में होते हो, सच तब भी बोलो जब जनता के बीच में जाकर के काम करते हो। देश हम सबका है और यह देश हेलीकॉप्टर पे उड़ने वालों का है तो साइकिल पे चलने वालों का भी यह देश है। मेरी आवाज जहां तक लोगों तक पहुंच रही है, मैं आप सबसे सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं। हालांकि आजकल मैं भाषण देना छोड़ दिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि देश का प्रधानमंत्री ही जब बकवास करने वाला हो तो फिर बोलने का कोई मतलब नहीं बचता है। बोलने का मतलब इसलिए नहीं बचता है कि बोलने वाले लोग बहुत हैं, आज करने की जरूरत है। हमारे नेता राहुल गांधी बार बार कहते हैं, डरो मत, सच बोलो। मैं यूथ कांग्रेस के भी एक एक कार्यकर्ता को कहना चाहता हूं, सच बोलो। सच तब भी बोलो जब मंच पे खड़ा होकर के भाषण देते हो, सच तब भी बोलो जब यूथ कांग्रेस की मीटिंग में होते हो, सच तब भी बोलो जब जनता के बीच में जाकर के काम करते हो, सच बोलो। और जहां तक डरने का सवाल है, एक कोका कोला या फंटा पता नहीं क्या चीज है, उसके प्रचार में कहा जाता है कि डर के आगे जीत है। माउंटेन ड्यू, डर के आगे जीत नहीं होता है भाई साहब, संघर्ष के आगे जीत होता है। और बिना लड़े कुछ भी नहीं मिलता है। यूथ कांग्रेस की इस नई टीम को और आप तमाम लोगों को कहना चाहता हूं कि ये देश हम सबका है, यह देश हम सबका है। और यह देश हेलीकॉप्टर पे उड़ने वालों का है तो साइकिल पे चलने वालों का भी यह देश है। और किसी के माई के लाल को यह लगता है कि देश को वो अपनी शर्तों पे चलाएंगे, तो एक बात उनको कहते हैं, जितना जोर लगाना है लगा लो, हम बोलना जरूर बंद किए हैं, तुमसे डरे नहीं हैं। तुम्हारी जेल में जितनी जगह है उतनी जगह तुम बना लो। यह देश अगर चलेगा तो डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान से चलेगा। और डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान ने इस बात की ताकत दी है कि इस देश के अंदर हर एक वो इंसान, चाहे पूरब का हो या पश्चिम का, उत्तर को हो या दक्षिण का, हिंदी बोलने वाला हो या मराठी बोलने वाला हो, मोटा हो या पतला हो, फॉर्च्यूनर पर चलने वाला हो या एवन साइकिल पर घूमने वाला हो, यह देश सबका था, है और रहेगा। इस देश को हम बचा करके रहेंगे। और इस देश की शक्ति को जो आज कमजोर करने वाले लोग हैं, कई बार हमारी संख्या पे हंसते हैं, तो मैं कहता हूं कि संख्या अगर इतना जरूरी होता तो डॉक्टर छत्रपति शिवाजी महाराज अपना युद्ध नहीं जीते होते। कई बार संख्या की जरूरत नहीं होती है, साहस की जरूरत होती है। और इस मैं इस नई टीम को यह साधुवाद देता हूं, शुभेच्छा देता हूं कि आप साहस के साथ अड़ करके सड़कों पर लड़ जाइए, जीत हमारी होगी। इसी शुभकामना के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। शुक्रिया। इनकलाब जिंदाबाद, हमारी एकता जिंदाबाद।